आ रही
हेलो।
हाँ।
है अच्छे से, आ रही है ठीक से?
हाँ मैडम अब आ रही है अब आ रही है।
आ रही मैम।
ठीक है। तो ये जो एक्सिस के अलोंग हमारा ट्रस रहता है उसको बोलते हैं हम रिज।
हाँ मैडम आ रही है।
अब इस एक्सिस के ऊपर जो हम एक छोटी सी कवरिंग प्रोवाइड करते हैं ताकि ये दोनों राफ्टर एक जैसे दोनों से जुड़े हुए हो, समझ रहे हो? ये ऊपर से एक होल्ड प्रोवाइड करते हैं, उसको बोलते हैं हम रिज टाइल। ठीक है, रिज टाइल।
सिस्टर।
अब इनके ऊपर जो जमते हैं हमारे कवेलू जमा दो, चद्दर जमा दो, एसीपी शीट जमा दो, जिस भी प्रकार की जो कवरिंग आती है वो आप दे सकते हो। ठीक है, वो किन से जॉइंट होकर के मिलते हैं हमारे, ये बैटन की सहायता से लगाए जाते हैं। ठीक है, तो एक मैं सिंगल लाइन बना रही हूँ, मतलब ये सिर्फ और सिर्फ हमारी क्या बता दर्शा रही है हमारे डायग्राम में कि हमारी कवरिंग लगी हुई है। तो इस कवरिंग को क्या बोल देंगे हम, इस कवरिंग को हम बोले दे रहे हैं हमारी रूफ कवरिंग। आई इतनी बात समझ में? ठीक है, अब मैंने बताया था हमेशा हमारे कॉमन राफ्टर को सपोर्ट कौन करता है, पुरलिन।
हाँ। Yes ma'am.
ठीक है, ये हमने डबल और पुरलिन राफ्टर देखे थे जिसमें मैंने पुरलिन बताए थे जो राफ्टर के नीचे लगे रहते हैं और राफ्टर को नीचे से क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं ताकि ये राफ्टर इसके ऊपर ऐसा टिका रहे।
पुरलिन।
तो पुरलिन कौन सा, नीचे वाला येलो पेन है जिसका कैप लगा हुआ है, वो सामने से कैसा दिखेगा, पॉइंट जैसा, जैसे इसमें कैसा दिख रहा है, पॉइंट जैसा, ये काला काला पॉइंट जो दिख रहे हैं इनमें कोनों पर ये दिख रहे काले काले
हम्म।
यस मैडम।
पॉइंट, है ना। तो ये आगे से कैसे दिखेंगे, जब
पुरलिन है।
काले और सफेद काले
आगे से आप देखोगे तो ये पॉइंट जैसे दिखेंगे, साइड से देखोगे तो ये पूरे ऐसे राफ्टर लगे हुए होंगे और ऐसे purlin throughout the length लगे रहेंगे। ऐसे ये पुरलिन कैसे दिखेंगे सामने से, ऐसे पॉइंट जैसे। ठीक है, ये जो दिख रहा है, ये जो दिख रहा है ये ऐसे पॉइंट जैसे दिखेंगे। हालाँकि ये लगे हुए राफ्टर कैसे रहेंगे, इस पे इस प्रकार से ये सपोर्ट करे हुए रहेंगे। तो ये कैसे दिखेंगे, पॉइंट जैसे दिखेंगे, येलो कैप जैसा दिख रहा है। और ये लगे हुए कैसे रहेंगे, throughout the longitudinal axis, पूरी लेंथ वाइज ऐसे पुरलिन पीछे तक लगे रहेंगे, जितनी बड़ी अपनी छत है। ठीक है, तो ये थी हमारी टाई बीम। टाई बीम मतलब ये पूरी छतों का लोड जिस प्रकार से किस पे आता है, टाई बीम पे आता है। और फिर ये टाई बीम क्या करती है, इस लोड को हमारी दीवारों पे बांट देती है। ये हमारी दो दीवार है। ठीक है, अब किंग की बात करते हो तो किंग में क्या होता है, बीच में से एक पोस्ट लगा रहता है जिसको बोलते थे हम king post.
ठीक है, क्वीन की बात करते तो क्वीन हमेशा ज़्यादा डिमांडिंग रहती है, ऐसे से याद रखना इसको कि किंग में एक पोस्ट रहता है और क्वीन में दो पोस्ट रहते हैं, दो queen post रहते हैं। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, ये दो हमने queen post बनाए। ठीक है, king post से सिंगल एक किंग पढ़ना था और यहीं पे हम क्या कर दे रहे कि हमारे queen post में दो queen post बनते हैं। ठीक है, फिर अब इनसे ज्वाइंट होकर के हमारा क्या आता है, प्रिंसिपल राफ्टर। ठीक है, ये दो हमारे प्रिंसिपल राफ्टर आ रहे हैं।
हाँ मैडम।
ठीक है, अब ये प्रिंसिपल राफ्टर के ऊपर हमको क्या मिलेगा जो इनको सपोर्ट करता है, अभी बताया था, पुरलिन्स, पुरलिन्स, पुरलिन्स भैया, पुरलिन्स है ना।
बैटन।
और यहाँ से इस
मैडम बैटन बैटन ये वाइट वाले रहते हैं ना?
बैटन ये वाले रहते हैं, ये वाले, हाँ, चाहे वाइट वाला बोल लो चाहे ये बोल लो, जो भी रहता है बैटन हमारे कॉमन राफ्टर के ऊपर लगे रहते हैं।
बुलिन और बुलिन ब्लैक वाली।
हाँ, ये हैचिंग हैचिंग वाले जो दिख रहे हैं वाइट के ऊपर, जो ये हैचिंग हैचिंग है जो मैं पेन से दिखा रही हूँ, ये ये सब पूरे ये बैटन है।
हम्म।
ठीक है, ये हमारा पुरलिन है। ठीक है, अब यहाँ पे king post देखते थे कि king post के बॉटम से या फिट से एक हम स्ट्रट निकालते थे जो प्रिंसिपल राफ्टर को सपोर्ट करता था। तो हमारे केस में ये दो चीज क्या है, हमारे प्रिंसिपल राफ्टर। अगर आपको रूफ से क्वेश्चन आता है तो एक ही king post और queen post ही मेन है, यही आएगा रूफ से अगर कोई सा क्वेश्चन आता है तो। हमने यहाँ से 30 डिग्री का एंगल बना करके क्या दो स्ट्रट बनाए थे, तो यहाँ से भी हम क्या करेंगे, queen post के बॉटम से दो स्ट्रट बनाएँगे।
ठीक ठीक।
स्ट्रट क्या होते हैं, स्ट्रट हमारे दो कॉलम जो प्रिंसिपल राफ्टर को सपोर्ट करते हैं। स्ट्रट हमारे दो कॉलम रहते हैं जो प्रिंसिपल राफ्टर को सपोर्ट करते हैं। ठीक है, अभी तक का हमारा ये दोनों चीज कॉमन आ रहा था। कॉमन मतलब इसमें सिर्फ डिफरेंस ये था कि उसमें एक king post लगता है, इसमें हमारे दो queen post है। ठीक है, बस एक चीज थोड़ी सी डिफरेंट हो जाती है, इसमें क्या आ जाती है, जब दो queen post को आपस में ज्वाइन करते हैं तो हमारी एक स्ट्रेनिंग बीम बनती है।
तो ये हमारी स्ट्रेनिंग बीम है, ठीक है। इनको हम queen post से ज्वाइन करते हैं, वो एसेसरी को बोलते हैं क्लिट। और पुर्लिन को भी जो हम राफ्टर से ज्वाइन करते हैं तो वो भी क्या कहलाती है हमारी क्लिट, ज्वाइन करने वाली एसेसरीज, ठीक है। यहाँ पर भी ये क्लिट लगी हुई होगी। देखो मीटिंग एंड हो जाए तो वापस से रीज्वाइन कर लेना। ये भी हमारी क्या है, क्लिट है, ठीक है।
हाँ मैडम।
ये दो हमारे क्या हो गए, queen post. जो नीचे के साइड में हम एक सिल लगाते हैं जो हमारे ये दोनों queen post के बॉटम को जोड़े रखने वाली रहती है, ठीक है। तो ये ऊपर वाली को तो स्ट्रेनिंग हमने क्या बोल दिया, स्ट्रेनिंग, स्ट्रेनिंग बीम बोल दिया, और नीचे वाली को हम स्ट्रेनिंग सिल बोल रहे हैं, sill, S I double L, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा queen post truss complete होता है। इसी में कोई दिक्कत?
No ma'am.
ठीक है, सबको समझ में आया क्वीन और किंग और दोनों में अंतर
No madam.
Yes ma'am.
है ना? तो अब इसको पढ़ लेते हैं। It, it having two wooden upright और vertical member known as queen post. क्या बोल रहा है कि इसमें, इसके केस में क्या हो रहा था हमारे, a tie beam and a king post. इसके केस में अ मतलब एक king post लगा था हमारा। इसके केस में it is having two wooden upright और vertical member is known as queen post. इसमें क्या था, एक central upright portion is called king post. एक ही पोर्शन था जो king post कहलाया था। इसके केस में दो वुडन पोर्शन जो हमारे राइज होकर के या वर्टिकल लगे हैं उसको क्या बोलते हैं हम, queen post बोलते हैं। Instead of a king post, क्या कि जिसमें इससे थोड़े अलग होकर के king post से अलग होकर के बनते, as shown in the figure. The truss consist of two queen post. इसमें हमारी जो ट्रस होती है इसमें कितने दो queen post होते हैं, दो प्रिंसिपल राफ्टर होते हैं हमारे। ये एक राफ्टर हो गया और ये एक राफ्टर हो गया, ये वाले हमारे दो प्रिंसिपल राफ्टर होते हैं। और उसके बाद हमारे दो स्ट्रट होते हैं जो हमारे प्रिंसिपल राफ्टर को सपोर्ट किए हुए होते हैं। और एक क्या होती है हमारी टाई बीम होती है, ठीक है। फिर एक क्या होती है हमारी स्ट्रेनिंग सील होती है जो हमारी टाई बीम और अपने जो दो queen post है उनको नीचे से जॉइंट किए हुए होती है, उसको क्या बोलते हैं हम? स्ट्रेनिंग सील। ठीक है, पुरलिन होते हैं जिनका कार्य क्या होता है? हमारे ये वाले कॉमन राफ्टर को सपोर्ट करना। ठीक है, तो दो इनमें पुरलिन लगाए हुए होते हैं हमने जो प्रिंसिपल राफ्टर को सॉरी अपने कॉमन राफ्टर को सपोर्ट करते हैं। ठीक है, क्लीट्स होते हैं जो कि जोड़ने के पर्पस में काम आते हैं, चाहे पुरलिन को जोड़ना हो चाहे हमारे queen post को स्ट्रेनिंग बीम से जोड़ना हो। आ रही बात समझ में इतनी? फिर क्या होता है, the queen post prevent the sagging in the T beam. इसके केस में क्या कर रहा था, king post हमारी जो टाई बीम थी उसको सैग होने से या रेलने से बचा रहा था। इसके केस में हमारा क्या हो रहा है कि कौन बचा रहा है रेलने से? हमारे queen post बचा रहा है। ठीक है, दो queen post बचे। king post की जगह पर भी मैंने बोला था कि, कि जो king post होता है वो हमारी टाई बीम को रोलने से, रेलने से या सैग होने से बचाता है। समझ में आ रहा है क्या?
हाँ।
और इसके Case में
Yes ma'am.
यस।
हमारे जो दो queen post होते हैं वो हमारी टाई बीम को रेलने से बचाते हैं और सैगिंग होने से बचाते हैं। किसको? टाई बीम को। कैसे? क्योंकि ये यहाँ पर से बांध दिए जाते हैं। ठीक है, अब हमारी बीम थी, इसमें एक तरह एक जगह से बांधा था, तो ये king post था, मेरी जो फोर फिंगर है, तर्जनी उंगली है, तो वो एक जगह से बांधा हुआ था। ठीक है, मतलब सेंटर से बांधा हुआ था। अब इसके केस में दो queen post है, एक इधर की साइड और एक इधर की साइड, तो दोनों क्वीन queen post ने हमारी टाई बीम को इसके वन थर्ड वन थर्ड मतलब तीन हिस्सों कर लिए अपन ने, और वन थर्ड वाले और वन थर्ड वाले हिस्से से queen post को बांध दिया है। ठीक है, ताकि हमारी जो टाई बीम है उसमें सैगिंग ना हो, किसी भी प्रकार का रेलन ना हो, मतलब वो अपनी जगह से बैंड नहीं हो। ठीक है, the upper end of queen post is kept in the position by straining beam. क्या बोल रहे हैं, जो ऊपरी हिस्सा है या ऊपरी सिरा है हमारे queen post का, उसको हमने काय से अटैच किया है? स्ट्रेनिंग बीम से। क्यों अटैच करा है? ताकि ये अपनी पोजीशन पे, अपनी जगह पर ऐसी कैसी बनी रहे। ठीक है, आ रही है बात समझ में? इसलिए हमने क्या करा है, स्ट्रेनिंग Beam को ज्वाइन किया है हमारी queen post के सिरों पर।
Yes ma'am.
ठीक है, the straining seal is fixed on the tie beam between the feet of queen post. वही बता रहे हैं, जो हमारी स्ट्रेनिंग सील है उसको हमने किसके फिट पे, किसके पैरों में लगाया हुआ है, हमारी queen post के पैरों में। ये जो दिख रहा है ये ऐसा डार्क सा लाइन, ऐसा चौड़ाई में नहीं दिखेगा वो, बस ऐसे डार्क सा पतला सा दिखेगा। तो इससे हमने क्या करा है, किसके बॉटम को, queen post के बॉटम को टाई बीम से बाँध दिया है, ताकि ये पूरा असेंबली, ये पूरा सेटअप अपनी जगह पर बना रहे। आई इतनी बात समझ में?
Yes ma'am.
अब किंग और क्वीन में दोनों में से किसी को कोई डाउट तो अभी बता लो, या एक और बार रिपीट करके समझा दूँ तो वैसा बता दो। हम पढ़ रहे थे फ्रेम और ट्रस्ट रूफ, है ना। इसमें हमको दो मेन हमारे ट्रस पढ़ने थे, एक king post और एक queen post. बाकी सारे जो ट्रसेस है वो नॉर्मल है या फिर वो ज़्यादा पूछे हुए नहीं जाते। हमारे king post ट्रस और queen post ट्रस को आप इंजीनियरिंग में भी ऐसे कैसे ही आएँगे, वो वैसे कैसे ही पूछे जाएँगे, ठीक है। अभी हम उसी लेवल का पढ़ रहे हैं, मतलब अभी जिस इनमें कुछ और पूछना है, क्या Rafter होते हैं, क्या हमारे स्ट्रट होते हैं, क्या क्या चीज़ होती है, क्या कैसी चीज़ होती है, कुछ पूछना है?
Yes madam.
एक और बार रिपीट करूँ या जो कुछ भी है बोलो। सो गए क्या सब?
No madam.
सबको समझ में आया? पूछूँ मैं थोड़ा बहुत?
मैम
हाँ बोलो।
ये जो queen post में जो दोनों queen post है ना ऊपर जो ये स्टीयरिंग बीम है ना।
हाँ क्वीन में। हम्म।
हाँ। ये इस बीम के जो यहाँ से ज्वाइनिंग हो रहे हैं ना किंग ये queen post और ये दोनों वाले।
हाँ।
तो इसे बन, बन,
हेलो।
इसे क्या बोलते हैं मैम ये जो यहाँ पर ज्वाइनिंग करते हैं?
जो जहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं हम यहाँ पे ये स्ट्रेनिंग बीम को इधर,
हाँ मैम ये जो यहाँ पे ज्वाइनिंग करनी है उसे क्या बोलते हैं?
इसको हम ज्वाइन कर रहे हैं तो इसको क्लिट बोल रहे हैं, क्लिट पे ज्वाइन कर रहे हैं।
क्लीट है ना।
और यहाँ पे भी हमने पुरलिन लगवाई है और यहाँ पे भी हमने पुरलिन लगवाई। हाँ सॉरी, एक पॉइंट मेरा मिस हो गया है। इसमें पुरलिन, इसमें चार पुरलिन लगी है, ठीक है, इसमें चार पुरलिन लगी है। हमारे king post में दो ही पुरलिन लगती है, है ना, जॉइंट जॉइंट पे। हमने इसमें क्या करा है, एक तो स्ट्रेनिंग बीम, queen post और प्रिंसिपल राफ्टर जहाँ पे भेले हो रहे हैं, एक यहाँ पे पुरलिन लगाई हुई है और एक हमारे स्टड जहाँ पे जा रहा है और प्रिंसिपल राफ्टर और जहाँ पर एक और मतलब जॉइंट हमारा बन रहा है वहां पर भी एक पुरलिन बनाई है, लगाई है।
हाँ मैडम।
मतलब हमारे queen post में हमने एक, दो, तीन और चार पुरलिन लगाई हुई है।
ठीक है? तो हाँ आप पूछ रहे हो नरेंद्र के straining beam, queen post, principal rafter, ये तीनों का जंक्शन हो रहा है, एक एक मीटअप पॉइंट हो रहा है। इसको हमने क्लीट की सहायता से ज्वाइन करा है। पुरलिन को भी हमने क्लीट की सहायता से इन चारों को जोड़ा है। ये एक जॉइंट बनता है, ठीक है? जॉइंट मतलब जिस जगह पर सबको जोड़ा जाता है। अब बताओ क्या समझ, और कुछ डाउट?
ठीक।
सक्षम एक बार अपने ग्रुप में मैसेज डाल दो सबको कि वापस से रीजॉइन कर लो मीटिंग, उसको भी बैरागी को भी बोल दो।
मैडम वो बैरागी पवन बैरागी की तो बैटरी लो हो गई है मतलब उसके फोन की बैटरी।
ठीक है, तो मैसेज तो डाल दो वापस से अपने ग्रुप में कि वापस से रीजॉइन, हाँ ज्वाइन कर लो अगेन मीटिंग, ऐसा डाल दो।
ज्वाइन अगेन वाला। हेलो।
हाँ वैसा डाल दो ग्रुप में अपने, जो कॉलेज का ग्रुप है, कि उसमें वापस से मीटिंग ज्वाइन कर लो। हाँ अब कोई डाउट है क्या इसमें और कुछ?
मैडम आपकी आवाज कट रही थी अभी।
अभी आ रही है प्रॉपर? अभी आवाज़ आ रही है?
हाँ मैडम अब आ रही।
ठीक है, तो नरेंद्र आपको आ रही है आवाज़?
हाँ मैडम आ रही है।
आ रही मैम।
ठीक है, तो एक बार थोरो रिवाइज कर लेते हैं, मतलब ऐसे ही लाइन वाइज हम रिवाइज कर लेते हैं। हम पढ़ रहे थे रूफ या छतों के बारे में, तो हमने चार तरह की छतें देखी थी। फिर उसके बाद हमने सबसे पहली वाली पिच या स्लोपिंग छत के बारे में पढ़ा। पिच या स्लोपिंग छत के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो पाते हैं ये तीन तरह की छतें होती है। एक सिंगल रूफ छतें होती है, एक डबल और पुरलिन रूफ होती है, एक ट्रस रूफ होती है। ठीक है, तीन तरह की छतों में से हमने सबसे पहली छत को पढ़ा जो क्या होती है, सिंगल रूफ होती है। सिंगल रूफ छत हमारे छोटे स्पानों के लिए सही होती है। ये काय पे टिकी होती है, वॉल प्लेट पे टिकी होती है और इसमें सिंगल रूफ बनी होती है, मतलब सिंगल छत रहती है। और ये रिज लाइन के अकॉर्डिंग, रिज लाइन के हिसाब से इसको, इसको इसकी एक्सिस सेंटर सेंटर की जाती है। मतलब दोनों छतें किसका मिरर्ड होती है, एक दूसरे के आ, मिरर इमेज होती है, है ना। मतलब एक साइड का सेटअप जैसा बनेगा वैसे ही सेटअप दूसरे साइड का भी बनेगा। ठीक है, तो हमारी सिंगल रूफ की बात करते हैं, ये चार प्रकार से होती है। हमारी लीन टू रूफ होती है। लीन टू रूफ का मतलब होता है ये जैसे एक साइड से दीवार है और हमको सिंगल साइड से सिर्फ वरांडा को कवर करने के लिए हमारी रूफ प्रोवाइड करनी है, तो ये हमारी होती है लीन टू रूफ। ये कम स्पान के लिए प्रोवाइड करी जाती है, जिसका स्पान हमारे ढाई से छोटा होता है उस जगह पर हम लीन टू रूफ प्रोवाइड कर देते हैं। ठीक है, तो ये होती है हमारी lean to roof. These are generally covered veranda of the building. ये कैसी रहती है, हम जनरली इसके वरांडा को कवर करने के लिए हम इस लीन टू रूफ वाली छतों को बनाते हैं। सेकंड होती है हमारी कपल रूफ। कपल रूफ क्या होती है कि हम इसको रिज लाइन के अकॉर्डिंग दो राफ्टर, दो कॉमन राफ्टर को काय के ऊपर टिकाते हैं, वॉल के ऊपर टिकाते हैं।
दो
ठीक है, मगर इसमें किसी प्रकार की भी बीम नहीं होने के कारण या किसी भी प्रकार का जॉइंट बीच में, मतलब या दोनों के बीच में कोई सपोर्ट नहीं होने के कारण ये कैसी होती है, रेल जाती है, अपनी जगह से विफर जाती है, स्प्रेड होने लगती है। हालांकि ये ढाई मीटर से ज़्यादा स्पान के लिए बनाई जा सकती है, साढ़े तीन मीटर तक के लिए क्लियर स्पान के लिए इसको बनाया जा सकता है। अब इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए, इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए हमने अगली कपल क्लोज रूफ बनाई। कपल क्लोज मतलब इन दोनों कपल को हमने क्लोज कर दिया, दोनों को बांध दिया, दोनों को दूर जाने से, दोनों को अपनी वॉल से दूर जाने से, स्प्रेड होने से बचाने के लिए हमने बीच में क्या लगा दी, टाई बीम लगा दी। टाई बीम का काम क्या होता है, वॉल को इसके निचले सिरे या राफ्टर के निचले सिरे को अटैच करके और बांध करके रखना। किसके, किससे बांध करके रखना, हमारी टाई बीम के सपोर्ट से। ये और ज़्यादा स्पान के लिए यूज़ होने जाने लगी। ये साढ़े तीन मीटर के स्पान के लिए यूज़ होती थी, तो ये हम साढ़े चार मीटर तक के स्पान के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद में हमको थोड़े और ज़्यादा स्पान के लिए एक, एक और रूफ की ज़रूरत पड़ी, तो जिसको हमने बोला कॉलर बीम रूफ। टाई थोड़ा सा नीचे बनती थी हमारी वॉल के ऊपर, टाई हमारी राफ्टर के सेंटर पर पहुंच गई। टाई कहाँ पहुंच गई, राफ्टर के सेंटर पर, तो उसको बोल दिया हमने कॉलर बीम। ठीक है, उस हिसाब से इस रूफ का नाम पड़ा कॉलर बीम रूफ। ठीक है, ये हमारी वॉल से ऊपर उठ करके हमारी राफ्टर के सेंटर पर बंधी जाने लगी। ठीक है, तो इसलिए इसको बोला हमने कॉलर बीम। हालांकि इसमें ये दोनों प्रॉब्लम नहीं होती थी, एक ये वाली प्रॉब्लम और प्लस इससे बड़ा स्पान हमको मिला जाने लगा। मतलब अगर ज़्यादा स्पान के लिए हमको कोई रूफ बनानी है तो वो हम कॉलर बीम रूफ बना सकते हैं। ठीक है, ये चार से साढ़े पाँच मीटर तक के स्पान के लिए हम बना लेते हैं।
इसको बोलते हैं हम कॉलर बीम रूफ। ठीक है, अब ये चारों बीम, ये चारों रूफ, सॉरी, ये चारों रूफ हमारी किसके अंडर आती थी? सिंगल रूफ के अंडर। ठीक है, आगे पढ़ते हैं हम सेकंड वाली किसके अंदर? स्लोपिंग छतों के अंदर सेकंड वाली डबल पुरलिन रूफ। अब पुरलिन का काम क्या होता है? हमारे कॉमन राफ्टर को नीचे से सपोर्ट करना। तो डबल और पुरलिन रूफ आई जिसको हम पढ़ते हैं। अब हम जब बात करते हैं ज़्यादा बड़े स्पान या और बड़े स्पान की बात, तो हमारे साढ़े पाँच मीटर तक के स्पान के लिए हम डबल पुरलिन रूफ देने लगे। इसका एक ही हमारा मकसद रहता है कि जो ये हमारे राफ्टर होते हैं उसको यहाँ से ये सपोर्ट देती है। किस प्रकार से? पुरलिन का काम होता है ये हमारे राफ्टर को सपोर्ट करती है, मतलब जो भी राफ्टर लगा हुआ है वो अपने वेट के कारण झूले नहीं या सैगिंग नहीं हो, इसलिए हम यहाँ पे पुरलिन लगा देते हैं। मतलब ये एक राफ्टर यहाँ लगा है, एक राफ्टर थोड़ा आगे लगेगा, एक राफ्टर और लगेगा, इन सब के नीचे एक सीधी सीधी हमारी पुरलिन लगेगी जो क्या करती, इन सब राफ्टर को सपोर्ट प्रोवाइड करती है। ये रिज लाइन होती है या रिज टाइल या रिज पीस बोल सकते हो। ये दो पुरलिंग दोनों ओर लगी रहेगी। वॉल प्लेट होती है जिसके ऊपर हमारे राफ्टर जॉइंट होते हैं और ये हमारी कॉलर बीम होती है। ठीक है, इतना क्लियर हुआ। ये साढ़े पाँच मीटर तक के स्पान के लिए हम देते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं हम? डबल पुरलिन रूफ। आई इतनी बात समझ में? अभी हमने देखा और पढ़ा हमारा सिंगल रूफ, फिर हमने
देखा डबल और पुरलिन।
रूफ। ठीक है, इसके बाद हम देख रहे हैं हमारे ट्रस्ट रूफ। ट्रस्ट रूफ के बारे में पढ़ते हैं। जब हमने इन दोनों रूफ के बारे में बात करी, सिंगल रूफ और डबल रूफ, ये हमारे कम से कम या लिमिटेड स्पान के लिए यूज किया जाने लगा। मगर जब फ्रेम्ड या ट्रस रूफ की बात करते हैं तो ये हमारे ज़्यादा स्पान के लिए हम बनाए जा सकते हैं। ठीक है, used for span more than पाँच मीटर से बड़े स्पान के लिए हम ये वाली रूफ बना सकते हैं। ठीक है, ये किन किन से मिलकर बनी होती है हमारी? पुरलिन से, हमारे कॉमन राफ्टर से और हमारी ट्रस से। मतलब ये पूरा होल असेंबली जो होता है वो बहुत सारे एलिमेंट से मिलकर के बनता है। ठीक है, फ्रेम रूफ के अंदर हमने देखा king post ट्रस और queen post truss most IMP है, इनको हमको पढ़ना ही है। और बाकी सारी ट्रसेस कौन सी होती है? Mansard roof truss, bow string truss, composite roof truss और स्टील स्लोपिंग रूफ ट्रस। ठीक है, पहले की बात करते हैं king post ट्रस की। king post truss में क्या होता है, बीच का एक वर्टिकल कॉलम।